सुबेरा उसी समय जिंदगी में आता है जब जीसस आता है। व्यवस्था का बंधन यीशु ने खोल दिया। तूने सिर्फ और सिर्फ यीशु पर भरोसा किया है। आप सभी दर्शकों को मेरा शालोम। और पिछले प्रसारण में मैंने पास ओवर की बात की थी और आपके टेलीफोन कॉल्स ने हमें आनंद से भर दिया है और मैं महसूस कर रहा हूं कि पवित्र आत्मा की सामर्थ पूरे उत्तर भारत में तेरह राज्यों में फैल रही है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि मेरा मन आत्माओं को बचाने के लिए व्याकुल होता जा रहा है। आपको एक और बात बताना चाहता हूं मेरे प्रिय दर्शकों, मेरे प्रिय पार्टनर्स, मेरे प्रिय भाई बहन, शैतान के अंत का दिन अब और ज़्यादा निकट आ चुका है, इसलिए वो अपने पूरे दल बल के साथ काम कर रहा है। लेकिन मेरे पास एक अच्छी खबर है और वो खबर ये है कि परमेश्वर का प्रेम अंधकार की शक्तियों से कहीं ज़्यादा जोरावर है। आपको ये भी बताना चाहता हूं कि जितनी सामर्थ मृत्यु में है उससे कहीं ज़्यादा सामर्थ प्रेम में है। इसलिए Good Friday is love. Love. Hello, आप सुन रहे हैं? अपने घरों में जब आप इस टेलीकास्ट को देख रहे हैं, आपसे कहना चाहता हूं, प्रेम में सामर्थ है। यीशु को थप्पड़ मारे गए, अपमानित किया गया, थूका गया, पंजर में भाला मारा गया। इसकी थोड़ी चर्चा करना चाहूंगा मैं आपके लिए। जिस रोमी सिपाही ने यीशु मसीह के पंजर में भाला मारा उसका नाम था लांग सिंगलाम। और जब उसने भाला मारा तो यीशु के पसली से जो लहू और पानी निकला उसका छींटा इस रोमी सिपाही के आंख में पड़ा। और ऐसा बताया जाता है इतिहास की पुस्तकों में कि वो आंख की किसी बीमारी से पीड़ित था और यीशु के लहू की सामर्थ जैसे उस पर पड़ी वो चंगा हो गया। मेरे मित्रों, लहू जहां भी गिरेगा, जहां भी बहेगा, जहां भी लगेगा, जैसे भी उसका प्रयोग किया जाएगा, लहू हर जगह चमत्कार करेगा। इसलिए इस Good Friday पर आपका आश्चर्य कर्म आप तक पहुंच चुका है। आपको इसे लेने की जरूरत है और आपके लिए मैंने, आप देख रहे हैं, बहता लहू बहता जीवन, ये नबूवत संदेश आपके लिए मैंने लिखा है। आप ये देख रहे हैं लहू के ड्रॉप्स, मैंने इसे छुटकारे का महापर्व कहा है। आप ये नबूवत संदेश बिल्कुल फ्री, सिर्फ एसएमएस करके अपना पता मुझसे, मेरे कार्यालय से प्राप्त कर सकते हैं। इसी समय अपना फ़ोन उठाइए, एसएमएस करिए, अपना नाम, पता और पिन कोड, और ये संदेश आपको मिल जाएगा। इसमें आप अपना सबसे बड़ा प्रार्थना निवेदन और आप अपना बहुमूल्य भेंट Good Friday के लिए भेज सकते हैं। मैं ये भी कहना चाहता हूँ आपको यीशु मसीह के नाम में बहुत विनम्रता के साथ शुभ संदेश चैनल को, हमारे कार्यक्रम को बहुत सहायता की ज़रूरत है। और यदि आप की अगुवाई पवित्र आत्मा करता है तो आप, आप अपने चेक, ड्राफ्ट, मनी ऑर्डर्स हमारी सेवकाई को रांची ऑफिस में भेज सकते हैं और उसका पता स्क्रीन पर आ रहा है। Good Friday पर यीशु ने तीन बड़े काम किए। यीशु ने पापों से हमें छुटकारा दिया, श्रापों को मिटाया और बीमारियों को चंगा किया। तो आज मैं आपसे श्राप से छुटकारे की बात करना चाहता हूं। मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूं कि श्राप से छुटकारा नाम की पुस्तक मैंने लिखी है और कुछ ही प्रतियां इसकी हमारे कार्यालय में हैं। आप 300 रुपीज़ का मनी ऑर्डर भेज करके इस पुस्तक को आप मुझसे प्राप्त कर सकते हैं। हमारे पते पर आप मनी ऑर्डर भेजें और ये पुस्तक मंगाने के लिए सिर्फ मनी ऑर्डर ही भेजें। कृपया एक और सूचना मैं आपको देना चाहता हूँ। लिफाफे में बहुत सारे लोग पैसा भेजते हैं। आपसे निवेदन है, लिफाफे में कोई पैसा हमें ना भेजें। तो आइए आज के संदेश पर ध्यान देते हैं और पढ़ते हैं गलातियों 3 और उसका 13 पद। और यहां लिखा हुआ है, मसीह ने जो हमारे लिए शापित बना, हमें मोल लेकर बहुत गंभीर पद है ये। शापित बना, क्रूस पर जो मरा वो शापित बना। आपके सारे श्रापों को, पीढ़ियों के श्रापों को, उस काली छाया को, अकाल मृत्यु को अपने ऊपर ले लिया। हमें मोल लेकर, he paid the price. है, आपसे कहना चाहता हूं बहन, मेरे भाई, तेरे परिवार को बचाने के लिए, तेरे बच्चों को बचाने के लिए, तेरी आत्मा को बचाने के लिए यीशु ने कीमत चुका दी। यीशु ने कहा पूरा हुआ, क्रूस से कहा पूरा हुआ, it is finished. व्यवस्था की बोझ को कोई नहीं उठा सकता। सच कहता हूं आप, कर्मों से उद्धार नहीं होता। यीशु ने व्यवस्था के श्राप को मिटाकर अनुग्रह को हमारे जीवन में रिलीज कर दिया है। Now you are under grace. Good Friday पर सब कुछ कंप्लीट हो चुका है, सारी डील हो चुकी है। क्या आप किसी और उद्धार की प्रतीक्षा कर रहे हैं? क्या आप और कहीं से समाधान ढूंढने का प्रयास कर रहे हैं? क्या आप कर्म करके या प्रयास करके या पसीना बहाकर या और कुछ दाएं बाएं खेल कूद करके, आप समझ रहे हैं ना मैं क्या कह रहा हूं, उससे आप आशीषित जीवन व्यतीत करना चाहते हैं? यह संभव नहीं है। अब्राहम की आशीष यीशु मसीह की वंशावली से होकर आप तक पहुंच गई है और यीशु ने शब्दों में उद्धार नहीं दिया है, यीशु ने अपने लहू की कीमत चुकाई है। यहां लिखा हुआ है मोल लेकर। शैतान के मुंह को तो जीसस ने एकदम बंद कर दिया। नरक को उसने उथल पुथल मचा दी, नरक को उत्तर दे दिया। वो शैतान, इबलीस, वो अजगर जिसने आपको इतने सालों से लूटा है, जितना भी शैतान ने आपका चुरा लिया है इतने सालों में, पीढ़ी से पीढ़ी तक, न जाने कितने दशक गुजर गए हैं और आप भारी बोझ के नीचे, भारी काली छाया के नीचे जी रहे हैं। उससे यीशु ने आपको छुड़ा लिया है, क्योंकि लिखा है, क्या लिखा है? जो कोई काठ पर लटकाया जाता है वो शापित है। इसकी चर्चा मैं दूसरे प्रसारण में करूंगा और चौदह पद पढ़ूंगा आपके लिए। यह इसलिए हुआ कि अब्राहम की आशीष मसीह यीशु में अन्य जातियों तक पहुंचे और हम विश्वास के द्वारा उस आत्मा को प्राप्त करें जिसकी प्रतिज्ञा हुई है। अब्राहम की आशीषें, धन्य आशीषें, सुंदरता की आशीषें, धन की आशीषें। अब्राहम की आशीषें क्या हैं? अब्राहम की आशीष है सुंदरता। वे बहुत सुंदर थे, सारा बहुत सुंदर थी। आपको सुंदरता चाहिए? मैं उस सुंदरता की बात कर रहा हूं जिसमें प्रसन्नता प्रसन्नता भरी हुई है। आज बहुत सारे लोग सुंदर तो हैं लेकिन वे खुश नहीं हैं। सुंदरता और खुशी एक साथ मिलती है और यीशु ने अपने लहू को बहा दिया। जब कांटों का ताज पहनाया गया, लहू बह रहा था, उसके चेहरे पर लहू बह रहा था। वो हमारे लिए कुरूप बन गया, वो हमारे लिए दास बन गया, वो हमारे लिए गरीब बन गया, वो हमारे लिए बिल्कुल नीचे स्तर पर आ गया। आप अपनी सुंदरता को यीशु के लहू से ले सकते हैं। अब्राहम के बारे में लिखा हुआ है कि वो अत्यंत धनी हो गया। जब उसने परमेश्वर के साथ चलना शुरू किया तो वो धनी नहीं था, लेकिन जब वो वेदी बनाकर परमेश्वर की आराधना करने लगा, परमेश्वर से मित्रता उसने कर ली। एक और रहस्य की बात, when you are friend of God, जब आप परमेश्वर के मित्र बनते हैं तो आप परमेश्वर की राज्य की सारी आशीषों के वारिस बन जाते हैं। इस Good Friday पर the Lord want to destroy all your poverty curse. गरीबी के सारे श्राप को यीशु मसीह मिटा देना चाहता है और आपको धनी बना देना चाहता है, आपको कर्ज से निकालना चाहता है, आपको दलदल से निकालना चाहता है, आपके खोए हुए पैसों को लौटाना चाहता है, आपके जीवन में वो करना चाहता है जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं की। मैं अपनी आत्मा में देख रहा हूं, Good Friday मनाने के लिए चर्च तो लोग जाते हैं, तीन घंटे चर्च में भी रहते हैं, लेकिन बस एक दिन के लिए थोड़े दुखित हो जाते हैं।
दुखित ना हो, आपके लिए अच्छी खबर है और खबर ये है कि अब्राहम की आशीषें आपके अकाउंट में आ चुकी हैं। धर्मी जन विश्वास से जीवित रहेगा। आत्मा में हम प्राप्त करते हैं। Good Friday ने हमें व्यवस्था से छुड़ा लिया है और अन्य जातियों को भी अब्राहम की आशीष अब यीशु मसीह में मिल सकती है। अब मैं जल्दी से खोलना चाहता हूँ उत्पत्ति तीन अध्याय और उसका पंद्रह वचन। जब मैं बाइबल कॉलेज में था तो इसे कहते हैं एवेंगलियन। एवेंगलियन का मतलब होता है सुसमाचार। सुसमाचार का सबसे पहला रेफरेंस उत्पत्ति तीन पंद्रह में पाया जाता है। और देखिए परमेश्वर क्या कह रहा है, और मैं तेरे और इस स्त्री के बीच में और तेरे वंश और इसके वंश के बीच में बैर उत्पन्न करूंगा, वो तेरे सिर को कुचल डालेगा। This what happened exactly on Good Friday. वो तेरे सिर को कुचल डालेगा। जीसस ने क्रूस के ऊपर शैतान के सिर को, उस अजगर के सिर को, उस इबलीस के सिर को पूरी तरह कुचल दिया। इसीलिए तो यीशु वध किया हुआ मेमना कहलाया। और यहाँ लिखा हुआ है, और तू उसकी एड़ी को डसेगा। और उसने अपना प्राण क्रूस पर दे दिया। परमेश्वर ने घोषणा कर दी क्रूस की। एक तरीके से कहूँगा, यीशु ने जो Good Friday पर हमारे लिए प्राणों की बलिदान चढ़ाया, उसकी घोषणा परमेश्वर ने उत्पत्ति तीन पंद्रह में ही कर दी थी। एक Good Friday यहाँ दिखाई दे रहा है और देखिए सारे श्रापों का वर्णन यहाँ पाया जाता है। बनेले पशु को, को श्रापित श्राप का श्राप दिया गया। आगे लिखा हुआ है सोलह पद में, फिर स्त्री से उसने कहा, मैं तेरी पीड़ा और तेरी गर्भवती होने के दुख को बहुत बढ़ाऊंगा, तू पीड़ित होकर बालक उत्पन्न होगी। लेबर पेन यहाँ आ गया है, गायनिक डिसीजों की चर्चा यहाँ आ गई है। बहनों ध्यान दें, यदि आपको किसी प्रकार का फाइब्रॉइड्स है, सिस्ट है, ट्यूमर है, बांझपन है, I want to declare The touch of God upon this Good Friday in the name of Jesus. यीशु मसीह के नाम में ये सब कुछ श्राप के अंदर आता है। और तेरी लालसा तेरे पति की ओर होगी और वो तुझ पर प्रभुता करेगा। क्या आप समझ रही हैं? न जाने कितने लाखों रुपए मेरी बहनें अपने इलाज पर खर्च करती हैं, टेस्ट ट्यूब बेबी पर खर्च करती हैं, अपनी बीमारियों के लिए न जाने कितने पैसे खर्च करती हैं, फिर भी चंगाई नहीं मिलती। इस समय जब मैं प्रसारण में बोल रहा हूँ, यीशु मसीह के नाम में कहना चाहता हूँ, वे बहनें जो सालों साल गायनिक प्रॉब्लम से, स्त्री रोगों से पीड़ित हैं, God want to heal you. क्या आपको विश्वास है कि यीशु मसीह इसी समय आपको अपनी सामर्थ्य से छुएगा? यीशु मसीह के नाम में प्रभु, वे बहनें जिनके यूट्रस में फाइब्रॉइड्स हैं, पिघल जाए यीशु मसीह के नाम में। ट्यूमर्स चले जाएं यीशु मसीह के नाम में। सिस्ट निकल जाए यीशु मसीह के नाम में। गॉल ब्लैडर की पथरी get out in the name of Jesus. Kidney की बीमारियां out. Lord I pray in the name of Jesus. बहुत से भाई बहन किडनी की बीमारियों से परेशान हैं, उनकी किडनियां जो हैं वो डैमेज हो रही हैं। आज इस Good Friday पर प्रभु यीशु मसीह के नाम में मैं तेरी चंगाई की सामर्थ्य को रिलीज करता हूं और कहता हूं, प्रभु किडनियां जी उठे, damage organs come alive in the name of Jesus. नई सामर्थ्य आ जाए यीशु के नाम में। हो हालेलुया। जो लोग मेरे प्रसारण को इस समय देख रहे हैं, आप जहां कहीं भी हैं, यदि आप YouTube के द्वारा देख रहे हैं या लाइव देख रहे हैं, अपनी आंखों को बंद करें। पवित्र आत्मा का अभिषेक मेरे ऊपर से बह रहा है, ये पहुंच रहा है आप तक। और यीशु मसीह के नाम में कहता हूं, प्रभु तेरा गहरा अभिषेक लोगों को इस समय छू रहा है। प्रभु मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैंने आपके लिए बहुत आंसू बहाए हैं, बहुत आंसू बहाए हैं, और तब मैं आज स्टूडियो में आया हूं। यीशु मसीह के नाम में मैं कहना चाहता हूं, भारीपन का आत्मा, दुर्बल करने वाली आत्मा, सताने वाली आत्मा, कैंसर, ब्लड डिसीज, हड्डी की बीमारियां, यीशु मसीह के नाम में इसी वक्त चली जाए। सारे श्राप, पीढ़ियों के श्राप जिसकी चर्चा नहेम्याह ने की और बोला मेरे पितरों का जो पूर्वजों का श्राप है वो मिट जाए। शायद आप गरीबी में जूझ रहे हैं, दयनीय दशा में जूझ रहे हैं, शायद एक शादी करते हैं, चीजें नहीं बन पाती, फिर आप दूसरी शादी कर लेते हैं, मैं देख रहा हूं अपनी आत्मा में कि किसी बहन को अबर्शन के कारण इन्फेक्शन हो गया है, अबर्शन के कारण इन्फेक्शन हो गया है। And the Lord is touching you right now. The Lord is healing you right now in the name of Jesus. तेरा नाम मैं लेना नहीं चाहता प्रभु यीशु मसीह के नाम में, यीशु मसीह के नाम में प्रभु, वे बेटियां जिनकी शादी नहीं हो रही है प्रभु यीशु मसीह के नाम में उनको मैं तेरे चरणों में लाता हूं और कहता हूं परमेश्वर, बहुत सी लड़कियां इस समय आंसुओं में हैं और वो कह रही हैं पवित्र आत्मा से अपने हाथों को उठा करके, मेरी शादी कब होगी, मेरी शादी कब होगी। आपसे कहना चाहता हूं इस Good Friday पर एक खबर आ रही है आपके लिए, मेरा परमेश्वर आपकी सुधि लेना चाहता है और आपको आपकी शादी होगी। शादी नहीं होना भी एक श्राप है, एक बंधन है। Lord, I break it off in the name of Jesus. सारे श्रापों को, बांझपन के श्रापों को, शादी ना होने के श्रापों को मैं यीशु मसीह नासरी के नाम में है कैंसिल करता हूं। Cancelled. And I release good marriages. अच्छे विवाह को, अच्छे रिश्तों को, जो प्रपोजल्स आते हैं परमेश्वर, उस पर तेरे लहू की सील को लगाता हूं, क्योंकि प्रभु Good Friday पर सब कुछ गुड होने जा रहा है। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। और यहाँ लिखा हुआ है 17 पद में, और आदम से उसने कहा, तूने जो अपनी पत्नी की बात सुनी और जिस वृक्ष के फल के विषय में मैंने तुझे आज्ञा दी थी कि तू उसे ना खाना, उसको तूने खाया है, इसलिए भूमि तेरे कारण श्रापित है, तू उसके ऊपर जीवन भर दुख के साथ खाया करेगा। प्रिय दर्शकों, क्या आप दुख की रोटी खा रहे हैं? आप समझ रहे हैं ना मैं क्या कह रहा हूं? दिन भर आप दौड़ते हैं, मजदूरी करते हैं, शायद बहुत अच्छी सैलरी भी मिलती है, शायद दोनों पति पत्नी काम करते हैं, लेकिन फिर भी आप कर्ज में हैं, फिर भी आप दुख की रोटी खाते हैं, फिर भी आपके बिल्स पे नहीं हो पाते, फिर भी आपके पास कोई बैलेंस नहीं बचता, आप अपने बच्चों की ओर देखकर मुस्कुरा नहीं पाते। शायद ऐसे भी पेरेंट्स हैं जो मेरे प्रोग्राम को देख रहे हैं और आपके बच्चों की बिल पेमेंट नहीं हो पाए हैं, शायद बैंकों की किस्त पेमेंट नहीं हो पाई है। दुख की रोटी खाएगा नहीं। Good Friday के कारण आप दुख की रोटी नहीं खाएंगे, आप नया दाखरस पिएंगे। यीशु मसीह ने।
आपको धनी बनाया है। मेरे अगले प्रसारण में आप सुनेंगे कि कैसे यीशु ने क्या-क्या आपके लिए किया है। आज मैं कहना चाहता हूं यीशु मसीह के नाम में सारा श्राप मिट चुका है। मैं बताना चाहता हूं आपको कि श्राप को आप कैसे पहचान सकते हैं। क्या आपके हाथ में पैसा नहीं रहता? दवाई तो करते रहते हैं तो अभी चंगाई नहीं मिलती। शादी तो कर लिया है लेकिन खुशी नहीं मिलती। बच्चे तो पढ़ते हैं लेकिन रिजल्ट अच्छा नहीं आता। पैसा तो कमाते हैं पर बचा नहीं पाते। गाड़ी तो अच्छी खरीदी है पर बार-बार मरम्मत कराते रहते हैं। शायद ऐसी बीमारी है जो आपको हुई, फिर बेटे को हुई, फिर उसके बेटे, फिर उसके बेटे को हुई। पूर्वजों की बीमारियां, एंसेस्ट्रल डिसीजेस आपका पीछा नहीं छोड़ती। कई सालों से आप मुकदमा तो लड़ रहे हैं और जीत नहीं पाते। वकीलों के पीछे पैसे बर्बाद होते हैं। बहुत से लोगों के जीवन में घूस लेने के कारण बहुत सारे श्राप आ चुके हैं। व्यभिचार करने के कारण बहुत से लोग श्रापित जीवन व्यतीत कर रहे हैं। गुप्त पापों के कारण भी श्राप हमारे जीवन में ऑपरेट होता है। इस Good Friday पर यीशु आपके श्रापों को मिटा देना चाहता है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो नकारात्मक बातें करते रहते हैं और नकारात्मक बातें करने के कारण उनके जीवन में श्राप, कर्स ऑपरेट कर रहा है। आपको एक और अंतिम बात बताना चाहता हूं, मत्ती 27, 24 और 25। जब पिलातुस ने देखा कि कुछ बन नहीं पड़ता परंतु इसके विपरीत हुल्लड़ बढ़ता जाता है, तो उसने पानी लेकर भीड़ के सामने अपने हाथ धोए और कहा, मैं इस धर्मी के लहू से निर्दोष हूँ, तुम ही जानो। सब लोगों ने उत्तर दिया, इसका लहू हम पर और हमारी संतान पर हो। यहूदियों ने श्राप को अपने ऊपर ले लिया। निर्दोष का लहू बहाकर, यीशु के निर्दोष निष्कलंक लहू को बहाकर उन्होंने श्राप अपने ऊपर ले लिया और इसका परिणाम यह हुआ, यहूदी तितर बितर हो गए। एक सलाह देना चाहूँगा आपको इस Good Friday पर, किसी भी धर्मी जन को न सताएं, किसी भी अभिषिक्त सेवक के बारे में कुछ नकारात्मक बातें ना कहें। खास बात यह है Good Friday पर कि आपका श्राप यीशु ने अपने ऊपर ले लिया, सारा बोझ अपने ऊपर उठा लिया और अब आप श्राप से आज़ाद हो चुके हैं, आप खरीद लिए गए हैं। आप एक नई ज़िंदगी, एक नई शुरुआत यीशु मसीह में कर सकते हैं। प्रभु आपको बहुत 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 आशीष दे। आइए प्रार्थना करें। प्रभु यीशु मसीह के नाम में मैं तेरा धन्यवाद करता हूँ क्योंकि तूने हमारे हर दर्शकों के हृदय दिल को छू लिया है। और मैं कहना चाहता हूँ प्रभु, वे अब धन्य कहलाएंगे। मेरे साथ कहिए, मैं धन्य कहलाऊंगा, मैं आशीषित कहलाऊंगा, मैं हरिया-, हरियाली में रहूंगा, मैं मरुस्थल में अब नहीं रहूंगा। यहोवा मेरा चरवाहा है, मुझे कुछ घटी ना होगी। वो मुझे हरी हरी चराइयों में ले चलता है। और वो यीशु है जो आपकी हरी चराइयों को और हरा करने के लिए तैयार है। सारे दर्शकों को मेरा शालोम, ईस्टर की शुभकामनाएं। और मैं कहना चाहता हूँ, नबूवत संदेश जो मैं भेजना चाहता हूँ आपके लिए, अपना टेलीफोन उठाइए, मोबाइल उठाइए और तुरंत एसएमएस कीजिए अपना नाम, पता, पिन कोड के साथ, और हमारा ऑफिस आपको निःशुल्क ये प्रोफेटिक मैसेज बहता लहू बहता जीवन भेज देगा। और एक बात और, आश्चर्यक्रम पाने के लिए बीज बोना ना भूलिएगा। ये 2018 है, आप कोई भी ऐसा बीज बो सकते हैं जिसमें 2018 शामिल हो और परमेश्वर की एक नई आशीष, एक मिराकल आपके लिए अवश्य होगा। प्रभु आपको आशीष दे। आमीन।